असलाम अलेकुम फ्रेंस वेलकम टू माई चैनल संराइज मैं उशानाज और आज हम इस तरह की बुरीज बनाएंगे इसको बनाना बहुत ही ज्यादा एजी है और ये साइड नंबर 6 और 7 वालों के लिए है बड़ा चोटा आप बना सकते हो 4 प्लाई वूल से मैंने इसको बना है और 10 नंबर नीडल का इस्तमाल किया गया है चलिए जल्दी से हम इसको बना लेते हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा द किजिएगा ताकि आने पाड़ी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल सके आईए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं इसके लिए दो कड़र की वूल और 10 नंबर नीडल का इस्तमाल करेंगे सबसे पहले हम इस तरह से एक फंदा बनाएंगे और इसे नीडल म बेट लेना है और उंगलियों की मदद से इस तरह से फंदे हम बनाते जाएंगे 55 फंदे बनाएंगे यह देखें 55 फंदे मैंने बना लिए हैं तो आए अब हम इसकी बनाई करते हैं बनाई हमें सीधी सीधी करनी है और फर्स्ट फंदे से हम इसको शुरू करेंगे यह अब यहां पर देगे फ्रेंस लास्ट का जो स्टिच है वो भी हमें सीधा ही बना है इस तरह से यह फर्स्ट फंदे को हम इस तरह से निकालेंगे बिना बुने और अगले फंदे से हम लगाएंगे कलर इसको हमें दो बार इस तरह से थागे को लपेटना है और पांच फंदे हमें इसी तरह बुनने हैं यह एक दो तीन चार पांच एक फंदे को बिना बुने निकालेंगे और पांच फंदे फिल से हमें इस तरह से डबल धागे के साथ बुन लेने हैं तो तीन चार पांच एक फंदे को बिना बुने निकालेंगे और इसी तरह हमें पुरे रों को बुन लेना है यह दिखें पांच फंदे हमने इस तरह से बुन लिए हैं और इसको हमें बिना बुने ही यह से उतार लेना है यह हमारा दूसरा रों कप्रीट हो गया है अभी तीसरा रों बुनेंगे उसके लिए हमें यह वाला जो फंदा है इसे बिना बुने इसी तरह निकाल लेना है और यह फंदे हम इस तरह से खोलेंगे अभी इनी पांच पंदों को हमें फिर से इस नीडल में उतार लेना है ऐसी और तीन बार इसे बुनेंगे एक एक बार धागा लिपेटेंगे दो फिर से धागा लिपेटेंगे यह तीन यानि यहां पर हमने फिर से पांच फंदे बना लिये हैं यह वाले फंदे को हमें स्किप भी करना है पुर्णा नहीं है पांच फंदों को हमें इस तरह से खोल लेना है आप चाहें तो यह इस तरह से एक एक फंदे को भी ऐसे नीडल में डाल सकते हैं यह देखें, एक बार बुना, एक फंदा पढ़ा लिया यहां पर, और दूसरी बार फिर से हमें बुल लेना है, पांचा फंदों को, फिर से फंदा पढ़ा लेना है, और तीसरी बार बुनेंगे, और सारे फंदे हम निकाल देंगे, ऐसे, यह वली फंदे को स्किप करेंगे और फिर से सारे फंदे हम इस तरह से कोल लेंगे यह देखें यह लास्ट में जो है यह दागे को आपको इस तरह से पकर लेना है और फिर से हमें कि फंदों को इस तरह से नीडल में है एक बर बोना है निदर बढ़ा करें और फिर से बोना है एक फंदा प्त प्रार लिए कि तशया ओंकश में इस तरह से और यह जो स्टिच है इसे बीना पुने ही हम इस तरह से निकाल लेंगे ये तीन रो हमारे कंप्लीट हो गए हैं अभी ये चौथा रो है जो हम बुनेंगे और इसे हमें इसी धावे के साथ बुनना है ग्रे रंग के साथ और ये वले फंदे को भी हम बुनेंगे सीधा सीधा बुनना है और ये पांच और फंदों को हमें फिट से सीधा सीधा बुन कर ऐसे इनको बना लेना है और ये जो फंदा है इसे हमें इस तरह से निकालना है और नीचे के ये जो दो धागे हैं ये देखें इनको हमें इस तरह से निडल में डाल लेना है और इसे ऐसे हम बुनेंगे बहुत ये इजी है ये देखें सीधा सीधा हम पांच फंदों को बुन लेंगे और जो skip किया हूए फंदा है उसे हमें इस तरह से निडल में डालना है और नीचे से ऐसे आपको फंदों को उठा लेना है अगर आपको इस तरह से मुश्किल लगे तो इस निडल में भी आप इसे डाल कर ऐसे बुन सकते हैं तो इसी तरह हम इस रो को पूरा करेंगे तो ये रो भी हमारा इस तरह से कम्प्रेट हो गया है लास्ट की स्टिच को हमें सीधा ही बुन लेना है अब ये पांच पार रो है जो हम पुन रहे हैं इसे भी हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है ये देखें ऐसे ये रो भी हमारा कम्प्रेट हो गया है और लास्ट की स्टिच को अभी हमें सीधा ही बुन लेना है ऐसे अभी छेमा रहो देखे फ्रेंस हमें किस तरह से बुनना है यह जो डिजाइन है वो हमें यहां पर लाना है इन दोनों के बीच में वो हमें किस तरह से करना है यहां पर हम तीन फंदे जो हैं वो डबल थागे के साथ बुनेंगे शुरू में ही वो देखे यही से हम शुरू कर दो, यह तीन, और इसको हम स्किप करेंगे, यह देखें, यह बीच में आ गया है, ठीक है, और फिर से हमें पांच फंदों को इस तरह से दो बार धागा घुमा कर बुनना है, तीन, चार, और यह पांच, एको स्किप करेंगे, और पांच को इस तरह दो बार धागा घुमा कर बुननेंगे, और यह वाले रोको हमें इसी तरह बुनना है, यह दिखें, यह इस तरह से सेंटर में आ जाएगा, ठीक है, तो इसे भी हम कम्प्लेट कर लेते हैं, अभी लास्ट में देखें, फ्रेंस हमारे पास देन फंदे बचे हैं, और इन्हें भी हमें सेम वैसे ही पुनना हैं, जैसे शुरू में किया था, तो यह रो हमारा इस तरह से बनेगा, अभी यह साथना रो है, इसे सेम हम वैसे ही बुनेंगे, जैसे हमने पीछे फंदों को इस तरह से खोला था, यह देखें, और तीन फंदों को हमें फिर से नीडल में इस तरह से उतार देना है, और इन्हें हमें उल्टा करके ऐसे बुनना है, एक बार, ठीक है, यह दो बार, बस यह देखें हमारे पास तीन फंदे यहां पर बन गए हैं और इसे हम निकाहतेंगे, इसे हमें तीन बार नहीं बुनना है और ये वाले जो फंदे हैं इन्हें हमें वैसे ही बुनना है जैसे हमने पीछे बुना था तीन बार ठीक है तो ये आप याद रखिएगा ये जो तीन फंदे हमने शुरू में और एंड में बुने हैं उन्हें हमें दो बार बुनना है ठीक है एक, दो, और ये तीन, और इसी तरह इस रोग को हम पूरा करेंगे, बहुत ही ज्यादा इजी है फ्रेंस ये डिजाइन, बहुत ही असानी से आप बना लोगे, तो इजी रोग को आपको बार-बार पीट करना है, और इसे बुनते जाना है, अभी ये लास्ट के तीन फंदे हैं, ये दिखें, ठीक है, इन्हें हमें दो बार बुनना है, एक बार ऐसे एक बार बुन लिया, फिर धागाल बेट कर एक फंदा बढ़ा लेंगे, और एक बार फिस्चे बुन लेंगे, तीन फंदे यहां पर हो गए हैं, तो इन्हें हमें इस तरह से निकाल देना है, अभी हमें ग्रे रंग के साथ सीधा सीधा बुनना है, और ये वले फंदे को हमें नीचे से उठा कर बुनना है, तो देखें हमें किस तरह से करना है, यह देखें, यहीं से हम बुनेंगे, ऐसे, यह यह तीन फंदे हो गई है हमारे पास, यह देखें ठीक है और यह वाला स्टिच जो है जैसे मैंने आपको पीछे बताया है, कि नीचे से आप इस तरह से दो धागे आपको उठा लेने हैं, यह देखें यह दो है, ठीक है और इसे हमें इस तरह से बूल लाना है सीधा सेम ही है जैसे हमने पीछे किया था नीचे से दो धागों को यह दिखें यह दो दागे आपको इस तरह से नज़र आएगी और ऐसी आपको उठा लेना है और इसी तरह इस रो को पुरा करेंगे यह दिखें जी यह रो भी हमारा कम्प्लीट हो गया है और यह फ्रेंज आठ रो का ही डिजाइन है इन्ही आठ रो को आपको बार बार रिपीट करना है और इसे बनाते जाना है यह दिखें यह कुछ इस तरह से नज़र आएगा तो इन्हें ही हम बार बार रिपीट करेंगे और इसे आगे बुनेंगे तो मैं इसे कम्प्लीट करती हूँ फिर आगे बताती हूँ 16 रो बुनने के बार यह लाइने देखें एक दो तीन चार बन गई है अभी हमें क्या करना है थोड़ा लंबा रखकर के यह ग्रे रण के धावे को हम कट कर देंगे आगे की बुनाई हमें पिंक कलर के साथ ही करनी है तो हम सीधा-सीधा इसको बुनते जाएंगे वो देखें किस तरह से फर्स्ट फ्रंडे को हम बिन बने निकालेंगे और यह वाले धागे को हमें इस तरफ कर देना है जैसा कि हम पीछे करते आ रहे थे तो यहां से हम पिंक कलर के साथ बुनेंगे और इसके उपर से क्रॉस करेंगे अब यहां लास्ट के स्टिच को देखें फ्रेंस हमें किस तरह से बुनना है ऐसे इसको उल्टा करके बुनेंगे अभी हम बुनाई को सीधा-सीधा ऐसे ही कंटीनियू रखेंगे और 47 रो आगे तक बुनेंगे तो मैं इसे कंप्लेट करती हूँ यह देखें जी अगर हम इसका मेजर्मेंट करें तो यह साड़े तीन इंच तक हमने बनाया है और नीचे का हिसा जो है वो यह देखें डेड़ इंच से तो पॉइंट उपर है ठीक है तो अभी हम इसकी लाइनिंग इन लेते हैं कि कितनी हुई है एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदेरा, सोला, सतरा, अटरा, उन्नी, वीज, इकी, बाई, तेई, चौबिस चौबिस ये इस तरफ है और पीछे ये टेईस है अभी हम ग्रे रंग के साथ यहां से सीधा सीधा बुनेंगे फर्स्ट फंदे को बिना बुने निकाल लेंगे और अगले से हम लगाएंगे थाका यहां पर हमें यह वाले धावे को साथ साथ मोर लेना है फिर हम इसे कट कर देंगे जितना एक्स्ट्र होगा तो यहां से स्टिच जो है वो धिले नहीं पड़ेंगे अभी हमें सीधा सीधा बुन लेना है यह दिखें जी यहां पर लास्ट के स्टिच को हमें सीधा ही बुनना है ऐसे अभी इस तरफ भी हमारी 24 लाइने गिनी जाएंगे तो फर्स्ट फंदे को हमें इस तरह से निकाल लेना है और धागे को हम गुमाएंगे दूसरी तरफ ठीक है तो यहां से रो को शुरू करेंगे एक रो सीधा सीधा और बुनेंगे अभी आपको याद रखना है कि लास्ट के फंदे को हमें सीधा ही बुनना है और जब रो शुरू करना है तो धागा गुमाकर दूसरी तरफ कर देना है अभी हम यह वाले 16 रो यहां पर फिल से दोहराएंगे यह देखें दी यहां पर भी मैंने 16 रो कम्प्रीट कर लिए है अभी हम इसको बंद करेंगे यहां तक और यह जो पिंक कलर का धागा है इसे हमें कट कर देना है और जितना स्टिचिंग के लिए चाहिए उतना हम रख लेंगे इस देखें इतना धागा मैंने रख कर है और चलिए अब हम इसको बंद कर लेते हैं इस देखें जी हमें दो फंदों को एक साथ नीडल में लेना है ऐसे और इसका एक बना देना है इसे फिर से नीडल में उतारेंगे और यहां से फिर से हम दो का एक करेंगे नीडल में उतारेंगे दो का एक करेंगे पूरे रो को हमने बंद कर दिया है अभी ये लास्ट का जो स्टिच है वो देखें हम इस तरह से करना है यह देखें इसको ऐसे हम बंद कर देंगे और यहां जो है और जितना हमें स्टिचिंग के लिए धगा चाहिए उत्मा हम कट कर लेंगे और इसी के बीच में से हमें निकाल देना है यहां से लेकर यहां तक ट्रेंजिस के असी रो बने हैं 16 रो यहां पर हमने बनाए हैं 16 यहां पर बनाए हैं और बीच के जो हैं वो 48 है आए अब हम इसकी स्टिचिंग कर लेते हैं यह देखें धी यहां से शुरू करेंगे यहां तक और यह वाली स्टिचिंग होगी फिर यह यहां तक हाफ तक होगी तो वह देखें करना हमें इसको सीधी तरफ से ही है यह सीधी साइड है और यहां से शुरू करेंगे कि यह देखें अब यहां पर देखें यह जो स्टिच है यह वादे यहां से उठाएंगे और यहां से उठाएंगे फिर हमें यहां से उठाएंगे और यहां से उठाएंगे ऐसे दोनों तरफ से हम स्टिच देते जाएंगे और इसको सीलते जाएंगे कि आएंगे कि आएंगे भी्पThere कि आएंगे कि आएंगे कि आएंगे यह देखें जी यह कुछ इस तरह से नजर आएगा और यहीं पर आप हमें ऐसे इसको जो है पकता देना है और नीचे की तरफ जो है पुल्टी साइड से हमें ओपर की तरफ थोड़े से स्टिच जो है उठाने हैं और यहीं पर हम यह धागे को इस तरह से डबल कर देंगे और एक नॉट लगा देंगे यह वाला एरिया जो है वो सिल गया है अभी नीचे का एरिया हमें पिंक कलर के धागे के साथ सिलना है तो इसे हम यहीं पर कट कर देंगे यहीं से यह देखें यहां पर हम धागे को लगाएंगे ऐसे और एक नॉट हम यहां पर ऐसे लगातेंगे तो सीथी तरफ आ जाते हैं और वैसे ही हमें स्टिच उठाने हैं यह देखें यहां से उठाएंगे और यहां से एक स्टिच इस तरफ से और एक उस तरफ से करता है यहां से तरफ से तरह करते हैं थोड़ा सा इसको खींच देते हैं, यह देखें, बिल्कुल लाइन के साथ लाइन जो है वो मिल गई है, और यह जो एरिया है, यहां से हमें यह वाले स्टिच इस तरह से उठाने है, और यह हम पर यह रिंग बन जाएंगे, तो यहीं से हम उर्टी तरफ को सुई को ले जाएंगे, यहां पर हम ऐसी दो बर्थावे को पास कर देते हैं, ताकि वो जो छोटा सा होल है, वो बंद हो जाएंगे, तो यहीं पर हम भिल से बैक स्टिचिंग करेंगे, अर दागे वो बट कर देंगे यहीं पर, और यह बैक साइड की स्टिचिंग जो है, वो हमारी, complete हो गई है ठीक है तो अभी हम करेंगे इस साइड की stitching जैसा कि यहां पर धागे हैं हमारे तो यह वाले धागे को हम यहां तक ले आएंगे ठीक है यह दिखें फ्रेंद्स ऐसे करके हमें धागे को बस नीचे की तरफ लाना है ज्यादा टाइट नहीं करना यहां से अभी यह साइड जो है वो सीधी है यहां से देखें यह सीधी साइड है तो यही स्टिच है जो हमें उठाने है यह देखें यहां से हम इनको उठाएंगे ऐसे अभी यहां पर देखें जी यह वाना धागा जो है वो हमें इस तरफ से खीच लेना है और इसको हम काट कार देंगे यहां तक है तो यह जो धागा है इसको हमें ऐसे मोरना है और खीच देना है टाइट और यहां पर हम लगाएंगे तो नौट और यहां पर हम लगाएंगे तो नौट और यह जो एक्स्टा धागा है इसको कट कर देना है और नीचे की तरफ हम इसको कर देंगे उल्टी तरफ और यहीं से हम नीचे की तरफ सुई को भी लेकर जाएंगे यह जो एक्स्टा धागे है ना यह सारे आपको कट कर देने हैं यह देखें यहां पर हम इस होल को थोड़ा सा बंद करेंगे ऐसे और आगे जो स्टिच हैं वो हम इस तरह से एक दूसरे के साथ मिला देंगे यह देखें यह सीटी तरफ से ऐसे नजर आएगा तो यहीं पर हम यह देखें यह उल्टी साइड है पुल्टी साइड की तरफ आपको यहीं पर धागे को कट भी कर देना है क्योंकि आगे की यह स्टिचिंग है वो हम ग्रे रंग से करेंगे अब यह जो धागा है यह एक्स्टा धागा है इसको हमें कट कर देना है नहीं चोटा कर देंगे यह ंपर ग्रेफ की सब्सक्राइब में यहां इसको सिलते जाएंगी जैसे भी स्टिच आ रहे हैं बस आप उसे उठाते जाएं झाल झाल ऑन था करो झाल झाल यहां तक स्टिचिंग जो है वो हम ने कली है अभी हम उल्टी तरफ जो है इसको लजा करके पक्का कर देंगे यहां से हमें ऐसे दो बार धागे को पास कर लेना है यह आप अपने पैर में डाल कर भी देख सकते हैं कि आपको कहां तक जो है इसको उपर से खुला रखना है तो यह एरिया जो है वो आप अपनी मर्जी के मताबक भी रख सकते हैं कि आपको कि आप ए पिर ले गागे जा पिर मेंगे लेख सकते हैं अभी हम इसको पहन कर देखते हैं कि किस तरह से लगती है पहनने के बाद फ्रेंज ये कुछ इस तरह से नज़र आएगी I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक करें शेयर करें और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं इंशाला पहली वीडियो में इसे मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हापीस